नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. सियासी दलों से ज्यादा किसानों के झंडे, सबसे बड़ा मुद्दा कृषि कानून और यही ऐलनाबाद उपचुनाव की वजह। बीजेपी मांग रही एक और मौका। ऐलनाबाद भले ही नाम से शहरी सा लगे, मगर ठेठ ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र है। अगर ऐलनाबाद कस्बे को छोड़ दिया जाए तो इस विधानसभा हलके के पिचहत्तर गाँव हैं। गाँव का असर ऐलनाबाद कस्बे पर भी नजर आता है। इस उपचुनाव में ऐलनाबाद हलके के अंदर राजनीतिक पार्टियों के झंडे कम और किसान यूनियनों के झंडे ज्यादा नजर आ रहे हैं। कहना गलत नहीं होगा कि यहाँ हर किसी में एक होड़ सी लगी हुई है कि खुद को किसान दिखाए या फिर किसानों के हक में हाका लगाए। सिंघू बॉर्डर से नहीं हटेंगी निहंग जत्थेबंदियां। पंजाब में सभी गुरुद्वारों में देंगे संपर्क नंबर, अगर बेअदबी हुई तो खुद करेंगे कार्रवाई। सिंघू बॉर्डर पर 15 अक्टूबर को लखबीर सिंह की हत्या के बाद किसान आंदोलन में निहंगों की मौजूदगी पर सवाल उठने लगे। इसी बीच बुधवार को निहंग जत्थेबंदियों ने ऐलान किया गया कि वह सिंघू बॉर्डर से नहीं हटेंगे। यहाँ से निहंगों के जत्थे पंजाब के अलग अलग हिस्सों में जाकर गुरुद्वारा साहिब को चेक करेंगे। अगर वहाँ बेअदबी की घटना होती है तो निहंग कानून नहीं बल्कि खुद की कार्रवाई करेंगे। निहंगों की तरफ से बुधवार को बॉर्डर पर धार्मिक एकत्रता बुलाई गई। इसमें पंजाब से अलग अलग धार्मिक संगठनों के सदस्य और नेता पहुंचे। ऐलनाबाद उपचुनाव ऐसे बनेंगे समीकरण, पचास हजार वोटर वाले दस गांव पर जिनकी पकड़ मजबूत, जीत की संभावना उसकी ज्यादा। प्रदेश की सियासत में नए समीकरण देने वाले ऐलनाबाद उपचुनाव का प्रचार बुधवार को थम गया है। मतदान तीस अक्टूबर को है। अब सुनी बातों पर मनन करने की बारी मतदाताओं की है। इस बार कोविड नाइन्टीन की वजह से चुनाव प्रचार चौबीस घंटे पहले बंद हुआ है, तो मतदाताओं को सोचने के लिए भी एक दिन ज्यादा वक्त मिल गया है। ऐलनाबाद में मुकाबला त्रिकोणीय माना जा रहा है। इनेलो से अभय तो भाजपा से गोपाल कांडा व कांग्रेस से पवन बेनीवाल मैदान में है। एक लाख छियासी हजार मतदाता वाली सीट के तहत चौहत्तर गांव हैं। इनमें दस गांव में जिसकी पकड़ मजबूत बनाई, जीत की संभावना उसकी ज्यादा बनेगी, क्योंकि इन दस गांव में ही पचास हजार से ज्यादा मतदाता हैं, जो हार जीत में बड़ा अंतर पैदा करते हैं। पिछले बीस चुनाव में इतने वोट तो दूसरे नंबर पर आने वाले प्रत्याशी को भी नहीं मिले थे। इसका परिणाम दो नवंबर को आएगा। कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 50 के बजाय 350 किलोमीटर दूर बनाए परीक्षा केंद्र। 12 जिलों में सेंटर ही नहीं, आठ लाख उनतालीस हजार युवाओं को करना होगा लंबा सफर। अगस्त में पेपर लीक होने के बाद रद्द की गई पुरुष कांस्टेबल भर्ती परीक्षा दोबारा कराने के लिए सिर्फ 10 जिलों में ही परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। 12 जिलों में सेंटर नहीं बनाए। ऐसे में अभ्यर्थियों को 350 किलोमीटर तक की दूरी तय करनी पड़ेगी, जबकि सरकार ने वादा किया था कि परीक्षा केंद्र युवाओं के घर से पचास किलोमीटर दूर नहीं होगा। नकल पेपर लीक को रोकने के लिए सिस्टम दुरुस्त करने की बजाय अब आधे हरियाणा में सेंटर ही नहीं बनाए गए हैं। प्रदेश में पाँच हजार पाँच सौ पदों के लिए आठ लाख उनतालीस हजार युवाओं ने आवेदन किया है, दो पारियों में तीन दिन यानी इकतीस अक्टूबर, एक व दो नवंबर को लिखित परीक्षा होनी है। परीक्षा केंद्र दूर होने से अभ्यर्थियों को रात को ठहरने, खाने पीने का इंतज़ाम करना पड़ेगा, क्योंकि परीक्षा की पहली पारी सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक होगी। पंचकुला, यमुनानगर, अंबाला, कुरुक्षेत्र, करनाल, पानीपत, गुरुग्राम, फरीदाबाद, रेवाड़ी और महेंद्रगढ़ में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जबकि सोनीपत, पलवल, नूंह, सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, जींद, रोहतक, कैथल, जींद व चरखी दादरी में परीक्षा केंद्र नहीं बनाए गए हैं। हरियाणा में सरकारी कर्मचारियों के वेतन को लेकर बड़ा निर्णय। हरियाणा सरकार ने 30 अक्टूबर, 31 अक्टूबर व 1 नवंबर 2021 को सार्वजनिक अवकाश होने के कारण सरकारी कर्मचारियों को अक्टूबर महीने का वेतन व सेवानिवृत्त कर्मचारियों को पेंशन व अन्य भत्ते उनतीस अक्टूबर को देने का निर्णय लिया है। टोक्यो ओलंपिक में भाला फेंकने में इतिहास रचते हुए गोल्ड मेडल जीतने वाले पानीपत के गांव खंडरा निवासी भारतीय थल सेना के सूबेदार नीरज चोपड़ा आजकल अपने परिवार के साथ गांव में ही हैं। बुधवार को शाम नीरज अपने परिजन करमवीर चोपड़ा द्वारा संचालित संस्कृति स्कूल में गए और वहां विभिन्न खेल खेले। यहां नीरज ने कहा कि वे भारत सरकार द्वारा खेल रत्न दिए जाने से बहुत खुश हैं और हाथ जोड़कर इस सम्मान के लिए भारत सरकार के साथ हर भारतीय का आभार व्यक्त करते हैं। उन्होंने कहा कि वह अब समय आ गया है जब भारत के हर परिवार को अपने बच्चों को एथलीट के प्रति जागरूक करना होगा। उन्होंने कहा कि वे हर खेल का सम्मान करते हैं। वहीं यदि सभी बच्चे क्रिकेट खेलेंगे तो एथलीट कहां से पैदा होंगे। एथलीट को बढ़ावा देने के लिए हर भारतीय को आगे आना होगा और इसके लिए धरातल पर ठोस प्रयास करने होंगे। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर जगबीर सिंह एवं सचिव कृष्ण कुमार ने बताया कि दसवीं एवं बारहवीं परीक्षा शैक्षणिक सत्र 2021-22 के लिए राजकीय एवं अराजकीय स्थायी मान्यता प्राप्त विद्यालयों से ऑनलाइन विद्यालय डाटा निरंतरता शुल्क व नई संबद्धता के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इसके लिए वे 2 नवंबर तक अपना शुल्क जमा करा सकते हैं। शैक्षिक सत्र 2021-22 के लिए अराजकीय स्थायी मान्यता प्राप्त विद्यालय जो पहले से ही शिक्षा बोर्ड से संबद्धता प्राप्त है, उन द्वारा संबद्धता निरंतरता शुल्क दो हजार रूपए निर्धारित किया गया है। जिन अराजकीय स्थायी मान्यता प्राप्त विद्यालयों द्वारा नई संबद्धता ली जानी है, उनको बीस हजार रुपए शुल्क जमा कराना होगा। संबद्धता निरंतरता शुल्क व नई संबद्धता के लिए आवेदन पत्र और शुल्क जमा करवाने के लिए तिथियां बिना विलंब शुल्क सहित दो नवंबर तक निर्धारित की गई हैं। विलंब शुल्क पाँच हजार रुपए सहित तीन से बारह नवंबर तक निर्धारित की गई है। बेअदबी मामला पंजाब नहीं आएगा राम रहीम, हाईकोर्ट ने निचली अदालत के आदेश पर लगाई रोक, पूछताछ के लिए सुनारिया जेल जाएगी एसआईटी। पंजाब में फरीदकोट की अदालत द्वारा जारी किए गए प्रोडक्शन वारंट के बावजूद डेरा सच्चा सौदा प्रमुख पंजाब नहीं आएगा। उसके वकीलों की तरफ से दी गई अर्जी पर पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने फैसला सुनाते हुए कहा कि इसकी इजाजत नहीं दी जा सकती है। पूछताछ के लिए स्पेशल जांच टीम यानी एसआईटी सुनारिया जेल जाकर पूछताछ करेगी। बताया जा रहा है कि इस अर्जी के साथ ही अग्रिम जमानत याचिका भी लगाई गई थी। हाईकोर्ट ने निचली अदालत के आदेशों पर रोक लगा दी है। डेरा प्रमुख राम रहीम द्वारा सलाबतपुरा में उनतीस अप्रैल 2007 को डेरा प्रेमियों को जामे इंसाफ पिलाया गया था। इसके बाद पंजाब में डेरा प्रेमियों और सिखों के बीच टकराव हो गया था। इस घटना के बाद से ही डेरा प्रमुख राम रहीम कभी पंजाब नहीं आया। अब राम रहीम चौदह साल बाद पहली बार पंजाब की धरती पर कदम रखना था, मगर यह नहीं हो रहा है। हाल ही में अटेली मंडी में जिस व्यापारी के यहाँ से किसानों द्वारा खाद लूट की घटना को अंजाम दिया गया था, उसी व्यापारी के पास 310 बैग डीएपी खाद अवैध रूप से जमा किया हुआ मिला है। सीएम फ्लाइंग एमसीआईडी ने बृहस्पतिवार देर शाम को व्यापारी के गोदाम पर जब छापा मारा तो इसका पर्दाफाश हो गया। अटेली पुलिस ने आरोपित व्यापारी अटेली निवासी विष्णु कुमार के खिलाफ फर्टिलाइजर एक्ट एवं आवश्यक वस्तु अधिनियम की धाराओं के तहत मुकदमा कार्रवाई की गई है। जानकारी के मुताबिक सीएम फ्लाइंग एवं सीआईडी को मुखबिर से गुप्त सूचना मिली थी कि विष्णु ट्रेडिंग कंपनी अटेली के संचालक विष्णु कुमार के माल गोदाम में अवैध रूप से डीएपी खाद के कट्टे छुपा कर रखे गए हैं तथा इन खाद के कट्टों को किसानों को अवैध रूप से ब्लैक में बेचा जा रहा है। इसी सूचना पर बृहस्पतिवार देर शाम को सीएम फ्लाइंग इंस्पेक्टर सुबे सिंह व सीआईडी इंस्पेक्टर विश्वजीत के नेतृत्व में संयुक्त रूप से अटेली में विष्णु कुमार के गोदाम पर पहुंची, जहां छापा मारकर दल को गोदाम में सरदार कंपनी को 310 बैग रखे हुए मिले। कमाल की बात यह रही कि जब बैग की गिनती करवाई जा रही थी तब लेबर को वहां सांप होने की बात कही, लेकिन आखिरकार गिनती करवाई गई, खाद स्टॉक से ज्यादा मिला। इस कार्रवाई से अन्य दुकानदारों में भी हड़कंप मच गया। सीएम मनोहर लाल को फिर भाई अरविंद यादव अक्टूबर 2022 तक बढ़ाया कार्यकाल। भाजपा के सीनियर नेताओं में शुमार डॉक्टर अरविंद यादव हरको Bank चेयरमैन के रूप में मुख्यमंत्री की उम्मीदों पर खरा उतरे हैं, जिस कारण मुख्यमंत्री ने उसका कार्यकाल अक्टूबर 2022 तक बढ़ा दिया है। केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह की इच्छा के विपरीत मुख्यमंत्री ने 2020 में हरको Bank का चेयरमैन नियुक्त किया था, जिस पर राव समर्थकों ने सार्वजनिक तौर पर नाराजगी जताते हुए उन्हें रेवाड़ी विधानसभा सीट पर पार्टी प्रत्याशी की हार के लिए जिम्मेदार ठहराया था, जिससे नियुक्ति के बाद डॉक्टर अरविंद यादव चेयरमैन बने रहने को लेकर कयासों का दौर शुरू हो गया था। इसके बावजूद अरविंद यादव ने न केवल अपना कार्यकाल पूरा करने में सफलता हासिल की है, बल्कि अक्टूबर 2022 तक कार्यकाल बढ़ाकर उन्हें फिर से काम करने का मौका मिल गया है। अरविंद यादव अहिरवाल में रेवाड़ी से आते हैं। वे हरियाणा भाजपा के उपाध्यक्ष रहे हैं और अभी रोहतक जिले के प्रभारी हैं। राजस्थान में उनतीस हजार पदों पर होगी भर्तियां। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर ग्रेड सेकंड समेत आठ कैडर की वैकेंसी निकाली जाएगी। राजस्थान सरकार दिवाली के बाद में प्रदेश में बम्पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने जा रही है। प्रदेश में उनतीस हजार से ज्यादा पदों के लिए भर्ती होगी। इनमें कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर ग्रेड सेकंड शिक्षक, प्रयोगशाला सहायक समेत आठ कैडर के करीब उनतीस हजार पदों पर दिसंबर में भर्ती कार्यक्रम जारी करने की तैयारी की जा रही है। दरअसल राजस्थान में कांग्रेस सरकार ने शिक्षा विभाग में करीब साठ हजार नई भर्तियों का वादा किया था। इनमें से इकतीस हजार ग्रेड थर्ड शिक्षकों के पदों पर छब्बीस सितंबर को परीक्षा का आयोजन हो चुका है। वहीं अब सरकार की ओर से करीब उनतीस हजार पदों के लिए नया खाका तैयार किया जा रहा है। वहीं अब छह सौ सैंतीस शारीरिक शिक्षक और वरिष्ठ अध्यापकों को भी जल्दी नौकरी देने की तैयारी की जा रही है।
आर्यन खान को माननी होंगी सात शर्तें, एक भी शर्त का पालन नहीं किया तो रद्द हो सकती है जमानत, सबूतों से छेड़छाड़ न करने की भी नसीहत। क्रूज ड्रग्स केस में शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को गुरुवार को मुंबई हाईकोर्ट से जमानत मिल गई है। हालांकि बेल ऑर्डर न मिलने के कारण उन्हें शुक्रवार या फिर शनिवार को जेल से रिहा किया जाएगा। कोर्ट ने आर्यन के साथ ही अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमीचा को भी जमानत दे दी है। बॉम्बे हाईकोर्ट में गुरुवार को एडिशनल सॉलिसिटर जनरल अनिल सिंह ने एनसीबी का पक्ष रखा। उन्होंने आर्यन को जमानत मिलने पर सबूतों से छेड़छाड़ होने की आशंका जताई। एसजी ने कहा कि आर्यन पिछले कुछ सालों से रेगुलर ड्रग्स ले रहे हैं। रिकॉर्ड से पता चलता है कि वे कई लोगों को ड्रग्स उपलब्ध कराते रहे हैं। जिस तादाद में ड्रग्स की मात्रा मिली है उससे साफ है कि वह ड्रग्स स्मगलरों के कॉन्टेक्ट में रहे हैं। आर्यन इस केस के दूसरे किसी भी आरोपी से कॉन्टेक्ट नहीं करेंगे, सबूतों से छेड़छाड़ नहीं करेंगे, अपना पासपोर्ट लोकल पुलिस स्टेशन में जमा करवाएंगे, मीडिया में बयानबाजी नहीं करेंगे, कोर्ट की इजाजत के बिना देश नहीं छोड़ सकते, जब भी जरूरत होगी एनसीबी को कोऑपरेट करेंगे। इनमें से किसी भी शर्त का वायलेशन करने पर बेल रद्द की जा सकेगी। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान यानी टीएलपी का मार्च इस्लामाबाद के करीब पहुंचता जा रहा है। इसके साथ ही पाकिस्तान की इमरान खान सरकार की धड़कनें बढ़ती जा रही हैं। यही वजह है कि इमरान ने शुक्रवार को सुरक्षा मामलों की सबसे बड़ी संस्था यानी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग बुलाने का फैसला लिया है। इसमें आर्मी और आईएसआई के चीफ भी शिरकत करेंगे। फ्रांस के एम्बेसडर को मुल्क से निकालने समेत चार मांगों को लेकर टीएलपी ने इस्लामाबाद मार्च शुरू किया है। इस बीच टीएलपी के हमलों में मारे जाने वाले पुलिसकर्मियों की संख्या छह हो गई है। सूचना एवं प्रसारण मंत्री फवाद चौधरी ने गुरुवार को कहा कि टीएलपी को हम दहशतगर्द मानते हैं, उनसे सख्ती से निपटा जाएगा। ब्लैकमेल होने का सवाल ही नहीं उठता। गुजरांवाला में टीएलपी और पुलिस के बीच काफी देर तक टकराव हुआ। इसके बाद कई लोगों को अस्पताल पहुंचना पड़ा। टीकरी और गाजीपुर बॉर्डर पर इमरजेंसी रूट खोलने की तैयारी, 11 महीने बाद हटाए जा रहे हैं बैरिकेड्स। दिल्ली हरियाणा के टीकरी बॉर्डर और दिल्ली उत्तर प्रदेश से लगे गाजीपुर बॉर्डर पर इमरजेंसी रूट खोलने की तैयारी हो गई है। दिल्ली पुलिस ने गुरुवार को बताया कि किसानों की सहमति के बाद दोनों सीमाओं पर लगे बैरिकेड्स हटाए जा रहे हैं। पुलिस ने देर शाम यहां जेसीबी से बोल्डर और सीमेंटेड बैरिकेड्स हटाने का काम शुरू कर दिया है। पिछले ग्यारह महीने से चल रहे किसान आंदोलन के कारण ये दोनों महत्वपूर्ण रास्ते बंद हैं। स्थानीय लोग कई महीने से इसे खोलने की मांग कर रहे हैं। कोर्ट में भी इसे खोलने को लेकर याचिका लग चुकी है। फेसबुक का नाम बदला, मार्क जुकरबर्ग बोले कंपनी का नया नाम मेटा होगा। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक का नया नाम अब मेटा होगा। कंपनी के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने गुरुवार देर रात यह ऐलान कर दिया है। कंपनी के कनेक्ट इवेंट में मार्क ने कहा कि हमने एक ऐसी कंपनी को तैयार किया है जिसने टेक्नोलॉजी को लोगों तक पहुंचाया है। हमारी कोशिश रही है कि हम लोगों के बीच तक टेक्नोलॉजी पहुंचाएं और इसके जरिए बड़ी इकोनॉमी खड़ी कर पाएं। कुछ दिन पहले से ही इस तरह की खबरें आ रही थी कि फेसबुक अपना नाम बदल सकती है। अब गुरुवार के कंपनी कंटेक्ट इवेंट में सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने इसका औपचारिक ऐलान कर दिया है। 19 अक्टूबर को मीडिया रिपोर्ट्स में इस तरफ इशारा किया गया था कि फेसबुक अपना नाम बदलने जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक मार्क चाहते थे कि फेसबुक को सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ही न समझा जाए।